हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं थाउजेंड डॉलर से ट्रेड करने वाला हूँ और मेरा टारगेट रहेगा कि इसके ऊपर मैं पंद्रह परसेंट बीस परसेंट अपने टारगेट को कंप्लीट करूँ। तो यहाँ पे देखो सौ डॉलर मैंने सेलेक्ट करके रखा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट करूँगा। फाइव परसेंट का मतलब हुआ पचास डॉलर। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, छोटा कैपिटल है बट इसको हमको ग्रो कैसे करना है ये चीज़ हम आपको बताएंगे। और मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोग को वीडियो हर दिन अपलोड करके दिखाऊँ कि मैं ट्रेड कैसे कर रहा हूँ। कोई भी यहाँ पे इंडिकेटर नहीं यूज करूँगा, जस्ट मैं प्राइस एक्शन देखूंगा। और यहाँ पे मैंने एक जिग जैग ओपन किया हुआ है जिससे कि हमको मार्केट का ट्रेंड पता चल सके, ठीक है। इससे बहुत अच्छे खासे आपको मार्केट का ट्रेंड पता चल जाता है। तो हम यहाँ पे इसको देखेंगे एंड यहाँ पे हम ट्रेड करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम एक अप की ट्रेड लेंगे, लेकिन मार्केट थोड़ा सा ऊपर निकल गया तो मैं यहाँ पे सबसे पहले डिफॉल्ट टाइम को स्विच कर लेता हूँ, ठीक है। चलो अब यहाँ पे नीचे आया तो मैंने यहाँ पे अप की ट्रेड लगा दिया। देखो अप की ट्रेड लगाने का सिंपल सा रीजन है, ठीक है। यहाँ पे मैंने प्राइस एक्शन देखा और प्राइस एक्शन के हिसाब से, ठीक है, ये ये कैंडल को ग्रीन क्लोजिंग देना चाहिए। आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको डरना नहीं है। आपको ऐसा लगता है कभी-कभी कि मार्केट नीचे आ गया मेरा लॉस हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। थोड़ा सा परसेंटेज कम है, मैं तो 85% वाले से कम जहाँ पे मिलता हूँ वहाँ पे ट्रेड करता ही नहीं हूँ, ठीक है। देखो ये वाली अगर कैंडल लॉस जाएंगी तो मैं यहाँ पे अपने ट्रेड का एमटीजी मैं खुद लूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे अपने ट्रेड पे बिलीव होता है कि मैं जो ट्रेड करता हूँ बिल्कुल श्योर शॉट फाइंड करके करता हूँ। एक स्टेप अगर हमको वहाँ पे लॉस करा देगा तो नेक्स्ट कैंडल हमको जरूर वहाँ पे विन कराएगा। देखो हमने यहाँ पे ट्रेड लगा दिया हुआ, आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा एक ट्रेड लॉस गया तो मैंने यहाँ पे तीन ट्रेड लगा दिया। अब यहाँ पे एक hundred and ten percent candle green बनेगी ही बनेगी। देखो ये वाली कैंडल को ही बनना था लेकिन ये वाली कैंडल नहीं बनी। तो कभी-कभी प्राइस एक्शन एक मिनट में वो अच्छी खासी वर्क नहीं करता है तो हम उसका एमटीजी लिए, लेकिन अपने ट्रेड का हम एमटीजी कभी नहीं देते। आप लोग को जब भी सिग्नल प्रोवाइड करते हैं तो डायरेक्ट श्योर शॉट देते हैं। तो आप लोग हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आप जाकर पहले हमको फ्री Telegram जो चैनल है जहाँ पे पब्लिक ग्रुप में मैं सिग्नल देता हूँ उसको देखिए कि मैं सिग्नल किस तरीके से देता हूँ। ज़्यादातर मेरा सिग्नल फर्स्ट डे फर्स्ट ही सिग्नल विन जाता है, ठीक है। मैं एमटीजी और कभी भी आप लोगों का लॉस नहीं कराता हूँ, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। देखो कितनी डीप आईटीएम जा रही है। तो एनालिसिस के ऊपर हम ट्रेड करेंगे और मेरा टारगेट रहेगा कि पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट मैं इसको अचीव कर पाऊँ। हाँ देखिए आप यहाँ पे फर्स्ट फाइव परसेंट से नहीं कर सकते हैं, टू परसेंट थ्री परसेंट use कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरा एनालिसिस है, मुझे पता है कि मैं किस तरीके से इसको रिकवर करूँगा अगर लॉस गया तो। इस वजह से मैंने यहाँ पे ten percent sorry five percent invest किया। देखो काफ़ी डीप आईटीएम चला गया, ठीक है। तो ये वाली ट्रेड हमारी श्योर शॉट आईटीएम गई एंड इसके बाद वाली कैंडल भी ऑफ ही जाएगी, ग्रीन ही जाएगी, लेकिन हम यहाँ पे ट्रेड थोड़ा सा नीचे आएगा तो करेंगे, ठीक है, क्योंकि डोजी एरर से हमको बचना है। कभी कभी मार्केट डोजी भी दे देता दे देता है और ओटीसी मार्केट है। तो यहाँ पे नीचे आया, चलो हमने यहाँ पे ट्रेड ले लिया, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा और नीचे आता तो ले, लेने की चाहिए हमको यहाँ पे, बट हमने ले लिया ट्रेड, कोई नहीं। यहाँ पे कैंडल को ग्रीन क्लोजिंग देना चाहिए, ठीक है। अपने एनालिसिस का पावर आप यहाँ पे देखोगे, अगर ये कैंडल लॉस कराएगी तो मैं यहाँ पे डेफिनेटली इस कैंडल के बाद एमटीजी यानी अपनी ट्रेड का मैं एमटीजी करूँगा। और आप लोग देखना मेरे ट्रेड का, हर ट्रेड का एमटीजी आपको लगभग विन ही जाएगा। मेरा ट्रेड का एमटीजी गाइस।
कभी भी लॉस नहीं जाता है। मुझे पता है कि मैं किस तरीके से एनालिसिस करता हूँ और मैं क्या चीज़ देखकर एनालिसिस करता हूँ। फिलहाल यहाँ पे देखो, अगर ये वाली कैंडल लॉस जाएंगी तो मैं यहाँ पे दो ट्रेड लगाऊंगा, ठीक है। और मैं हर दिन कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों को वीडियो अपलोड करूँ, जिससे कि आप लोगों को भी पता चले कि आखिरकार मैं ट्रेड कैसे किस रीजन से ले रहा हूँ। जस्ट मैं यहाँ पे प्राइस एक्शन के ऊपर ट्रेड करूँगा। आप लोग कहते हो कि ओटीसी मार्केट सही नहीं होते, देखो हमने यहाँ पे दो ट्रेड लगा दिए, एक ट्रेड मेरा लॉस गया, मैंने दो ट्रेड लगा दिया। दो ट्रेड इसलिए लगाया क्योंकि ये वाली कैंडल श्योर है कि कैंडल ग्रीन में ही क्लोजिंग देगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखिए हर टाइम हमारे एमटीजी लेने का मकसद नहीं है, ठीक है। हम यहाँ पे मार्केट को चेंज कर लेंगे, ये वाली कैंडल हमारी विन हो जाएंगी तो यहाँ पे हम चेंज कर लेंगे। और थोड़ा सा आप लोग को नो वॉइस आएगा तो प्लीज़ आप लोग एडजस्ट कीजिएगा, क्योंकि आ, हमारे बिहार में सरस्वती पूजा चल रहा है और उसी का साउंड आप लोग को आ रहा है, तो उसको एडजस्ट करना आप लोग। एंड यहाँ पे देखो चल रहा है ट्रेड। तो देखो ये कैंडल बहुत कोशिश करे नीचे आने की, लेकिन इसकी पावर नहीं है कि कैंडल रेड में क्लोजिंग दे देगा इस, ठीक है। कैंडल 110% ग्रीन में ही क्लोजिंग देगी, चाहे कुछ भी हो जाए, लास्ट सेकंड में ही क्यों ना ग्रीन में जाए, लेकिन जाएगी तो जाएगी। अपने एनालिसिस का पावर आप यहाँ पे देखने वाले हो। अभी तक लॉस में है ना गाइज, 110% मैं कह रहा हूँ कि कैंडल ग्रीन क्लोजिंग देगी तो देगी, ठीक है। देखो लास्ट में जाकर देखना ग्रीन क्लोजिंग देगी तो देगी, ठीक है। देखो कैंडल क्या क्लोजिंग दी, अब देखो यहाँ पे मैंने आपसे क्या बोला था कि ये कैंडल ग्रीन क्लोजिंग देगी, लेकिन ये देखो किस टाइप की कैंडल बना दिया। तो भाई अपनी एनालिसिस का पावर आप देख रहे हो ना कि मार्केट कहाँ से कहाँ कहाँ गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डेफिनेटली आपकी ट्रेड लगाऊंगा, कुछ यहाँ पे ज़्यादा ट्रेड लगा दूंगा। देखो मैंने यहाँ पे आपसे बोला था जब ट्रेड लिया था तो कि डोजी टाइप भी कैंडल बन सकती है, इस वजह से मैंने सोचा था कि यहाँ पे थोड़ा सा मार्जिन मिले, बट हमने जल्दीबाजी में ट्रेड कर दिया था। अगर मैं थोड़ा सा भी मार्जिन लिया होता तो मेरी ट्रेड लॉस जाने की कोई चांस ही नहीं थी, बट कोई नहीं, ये ट्रेड लॉस कराई तो इस वाली ट्रेड हमारी विन कराएगी। अब देखो यहाँ पे हर टाइम मैं एमटीजी नहीं बोल रहा हूँ, मेरी एनालिसिस का पावर है गाइस कि यहाँ तक मार्केट आने के बाद भी खींच कर ले जाकर यहाँ पे देख रहे हो ना टी शेप में ये वाली कैंडल क्लोजिंग दी है। क्यों दी है? क्योंकि अपनी एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट है। अगर मार्केट लॉस कराया ना तो मार्केट को डीप जाने की हिम्मत नहीं हुई गाइस, ठीक है। तो वो चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हो और देख रहे हो इसके बाद वाली कैंडल कैसे उड़ रही है। तो अपनी एनालिसिस का पावर देखो गाइज और कैसे मैं ट्रेड करता हूँ और कैसे हम यहाँ पे श्योर शॉट निकालते हैं, वो चीज़ आप देखो रहे हो, ठीक है। तो भाई मैं बिल्कुल प्राइस एक्शन के ऊपर काम करता हूँ, बहुत सारे मेरे पास नॉलेज है जिससे मैं ट्रेड करता हूँ। देखो मैंने यहाँ पे ट्रेड को विन कर लिया, एक ट्रेड दो ट्रेड लॉस जाएंगी तो इसको हम रिकवर अच्छे से कर लेते हैं। देखो हमने यहाँ पे एक हज़ार संतानवे डॉलर पे आकर थोड़ा बहुत लॉस ही है, ठीक है। इसके बाद वाली कैंडल भी अप जाएगी, तो मैंने यहाँ पे दो ट्रेड लगा दिया। देखो बैक टू बैक मैं आपको एक ही कैंडल एक ही मार्केट में बैक टू बैक कैंडल को जज करके आपको ट्रेड ले रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं हर मार्केट को चेंज कर रहा हूँ, कहीं देख रहा हूँ, नहीं, मैं आपको बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड लेकर दिखा दूंगा गाइस, क्योंकि मेरे पास नॉलेज है और उस नॉलेज पे मैं ट्रेड अच्छी खासी कर लेता हूँ। और प्लीज़ नो वॉइस आ रही होगी, आप लोग को गाना गाना बज रहा है उसका साउंड आ रहा होगा तो उसको आप लोग इग्नोर करना, ठीक है। मेरी तरफ सरस्वती पूजा चल रहा है उसका ही आप लोग को साउंड दिख रहा है तो उसको इग्नोर करना। देखो ये वाली ट्रेड जाएगी और इसके बाद वाली ट्रेड ना एकदम डेफिनेटली डाउन आएगी तो आएगी, एकदम डेफिनेटली 110% इसके बाद वाली जो ट्रेड है डाउन आएगी तो आएगी, ठीक है।
अब इतना पंद्रह सेकंड बीस सेकंड पहले मैं कैसे बोलता हूँ, क्योंकि भाई मैं बिल्कुल hundred and ten percent sure हूँ मैं अपनी एनालिसिस पे कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट इसके बाद वाली कैंडल डाउन आएगी, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे दो ट्रेड लगा दिया गाइज, इतना पहले आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। और हम जो Telegram पे आप लोग को सिग्नल देते हैं ना, उसमें भी आप लोग को दस सेकंड पहले बता देते हैं कि मार्केट कहाँ जाने वाला है। सिग्नल मैं आप लोग को दस सेकंड पहले देता हूँ कि आप लोग परफेक्ट एंट्री ले सकें। तो ये चीज़ आप लोग को समझना है गाइज। आप लोग कहीं भी जाओगे ना किसी के भी Telegram पे, तो दस सेकंड पहले आपको कोई भी ट्रेड नहीं देगा। हर लोग आपको उसी टाइम देते हैं ट्रेड, जैसे कैंडल क्लोजिंग होगी ना तब आपको सिग्नल देते हैं और आपका लॉस हो जाता है और उनका विन हो जाता है, क्योंकि आप एंट्री लेट लेते हो। जैसे Telegram पे सिग्नल आएगा फिर आप मोबाइल में स्विच करके जाते हो, देखते हो, ट्रेड लेते हो, वहाँ पे लेट हो जाती है। देखो भाई ट्रेड हंड्रेड एंड टेन परसेंट को इसको रेड बनना है, अगर रेड नहीं बनेगी तो यहाँ पे देखना हम एम टी जी अपनी ट्रेड कर लेंगे और विन हो जाएंगे। मेरी ट्रेड कभी लॉस जा ही नहीं सकती है गाइस। मैं जिस तरीके से ट्रेड करूँगा ना, मेरी ट्रेड लॉस जाएंगी नहीं। मैं यहाँ पे दो ट्रेड लिया हूँ सौ डॉलर का, अगर लॉस जाएंगी तो मैं यहाँ पे चार ट्रेड लगाऊंगा और हंड्रेड एंड टेन परसेंट दूसरा ट्रेड तो मेरा विन होना ही है गाइस। यहाँ पे आपने देखा कि मेरी एनालिसिस किस तरीके से थी और कैंडल किस तरीके से बना है, तो ये चीज़ है, ठीक है। देखो ये कैंडल बन रही है ग्रीन, उससे कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहाँ पे इसके बाद वाली कैंडल पे विन करेंगे क्योंकि मुझे पता है कि इसके बाद वाली कैंडल डाउन आएगी तो आएगी। देखो मैंने यहाँ पे ट्रेड लगा दिया, चार ट्रेड मैंने लगा दिया। तो एनालिसिस का पावर देखो गाइस, मैं आपको बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड करके दिखाऊंगा, ठीक है। मैं बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड करूंगा जो, जो कि आपको कोई नहीं दिखाता है। पूरे यूट्यूब पे आप जाकर देखोगे तो बैक टू बैक आपको कैंडल को एनालिसिस करके कोई ट्रेड नहीं दिखा सकता है, क्योंकि उनको वो चीज़ समझ में नहीं आता है। और मैं बिल्कुल हर चीज़ को एक चीज़ को समझ समझ के ट्रेड करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जस्ट मैं Price Action देख रहा हूँ गाइज, मुझे पता है कि कैंडल क्या मूवमेंट करे, ओटीसी मार्केट है। देखो इसका परसेंटेज डाउन हो गया, तो इसको मार्केट को हम चेंज कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद ये वाली ट्रेड हमारी पहले विन हो जाए, अस्सी परसेंट कहीं कम नहीं है, बट इसको चेंज कर लेंगे क्योंकि बहुत सारे अपॉर्चुनिटी है जहाँ पे अच्छे खासे मुझे परसेंटेज मिल रहा है, तो फिर इसमें हमको ट्रेड करने का क्या ही मतलब, ठीक है। लेकिन ये ट्रेड को पहले विन हो जाने देते हैं। देखो गाइज कि मैं किस तरीके से ट्रेड कर रहा हूँ और मेरी एम टी जी क्या कभी लॉस जा रही है या फिर नहीं जा रही है। हर टाइम आप एनी टाइम आप देख सकते हो मेरी एम टी जी जब भी ग्रुप में देता हूँ, बट आप एम टी जी मत यूज करना। मैं नहीं बोलता हूँ कि आप एम टी जी यूज करो, लेकिन आप देखना मेरी एम टी जी की विन जाती है कि नहीं जाती। देखो ये कैंडल की ताकत नहीं हुई कि ग्रीन जाकर क्लोजिंग दे दे, ठीक है। देख रहे हो यहाँ पे, तो मेरी ट्रेड सारी की सारी यहाँ पे देखो, ये वाली ट्रेड एक हमारी रिफंड गई है, बाकी तीन ट्रेड हमारी विन गई है। देख रहे हो यहाँ पे ये पचास डॉलर रिफंड गई है क्योंकि मार्केट वहीं पे क्लोजिंग दे दिया था। लेकिन एनालिसिस का पावर देखो गाइस, ग्रीन क्लोजिंग नहीं दिया ना, और यहाँ पे देख रहे हो कि इसके बाद वाली डीप डाउन आ रही है। चलो यहाँ पे मैंने बारह सौ बना लिया। अब एक कोई एक और अच्छे मार्केट को पकड़ते हैं और उसमें बैक टू बैक ट्रेड करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा मार्केट को मैं देखूंगा एंड उसके बाद यहाँ पे ट्रेड करूंगा, तो इसमें नहीं करूंगा, मैं बहुत अच्छी खासी से इसको देखकर ट्रेड करूंगा। और प्लीज़ नो वॉइस आ रही है तो उसको आप लोग इग्नोर करना। हाँ मुझे वहाँ से कोई दिक्कत नहीं हो रही है मेरे को नो वॉइस से, गाना बजा तो उसे कोई दिक्कत नहीं मुझे।
तो गाइज यहाँ इसके बाद हम अप की ट्रेड करेंगे। देखो कंटिन्यू मार्केट डाउन आ रहा है लेकिन रिवर्सल होगा इसी पॉइंट से, ठीक है। देखो यहाँ पे एक गैप है, हो सकता है कि मार्केट एक टाइम नीचे आ जाए, लेकिन इसके बाद हम यहाँ से अप की ट्रेड करेंगे क्योंकि अपनी एनालिसिस बता रही है कि यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा और अप जाएगा, ठीक है। तो थ्री टू और मैंने यहाँ पे दो ट्रेड लगा दिया आपका, देखो ओके मेरा यहाँ पे ट्रेड प्लेस हो चुका है, जो कि देख रहे हो कि एक ट्रेड मेरा ऊपर जाकर लगा है, लेकिन मैंने आपको बताया कि कंटिन्यू मार्केट गिर रहा है लेकिन यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा और उठेगा। और देखना यहाँ से मैं बैक टू बैक कैसे कैंडल को जज करूंगा और बैक टू बैक कैसे इस ट्रेड को मैं करके अपनी कैपिटल को देखना कि मैं कितना इंक्रीज कर रहा हूँ। आप लोग एकदम विदाउट मतलब रिस्क की आप लोग ट्रेड कर सकते हो मेरे सिग्नल पे, क्योंकि मैं इस तरीके से आपको सिग्नल प्रोवाइड करता हूँ कि जो कि पूरे आप कहीं भी Telegram पे जाकर ज्वाइन करके देख लेना भाई, ऐसे सिग्नल आपको कहीं नहीं मिलेंगे। अपनी एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट होती है। देखो ये वाली ट्रेड हो सकती है, ऊपर वाली ट्रेड लॉस हो जाए क्योंकि ऊपर वाली ट्रेड हमारी काफ़ी ऊपर लग चुकी है, तो अगर कैंडल छोटा बन जाएगा तो लॉस होने की चांसेस है। लेकिन अगर ये वाली ट्रेड लॉस भी हो जाती है ना, तो मैंने आपसे बोला था कि यहाँ पे एक गैप है तो उस गैप को फिल करना मार्केट आ सकता है, लेकिन ज़्यादा चांस है ग्रीन क्लोज देने का। लेकिन ग्रीन क्लोज नहीं दे रहा है ना, तो इसके बाद डेफिनेटली कैंडल ग्रीन जाएगी ही जाएगी, ठीक है। तो मैं आपसे ये बात बोल रहा हूँ कि मैं अपनी ट्रेड का एमटीजी में खुद यूज करता हूँ क्योंकि मुझे पता है, लेकिन मैं आपको नहीं बोलता हूँ। मैं इसलिए नहीं बोलता हूँ गाइज क्योंकि आप लोग डर जाते हो एमटीजी पे, ठीक है। देखो कैंडल कहाँ पे क्लोजिंग दी जाकर, देख रहे हो ना आप, देखो मेरी एनालिसिस की पावर गाइज, ये वाली कैंडल कैसी क्लोजिंग दी। अब बताओ इस कैंडल पे मैं क्या ही कर सकता हूँ, इस टाइप की कैंडल मतलब क्या, इसका कुछ मतलब ही नहीं बनता। लेकिन मैंने जिस तरीके से एनालिसिस किया, आप यहाँ पे देख रहे हो कि आ, ये वाली ट्रेड थी, कौन सा, ये वाली देखो लॉस गई थी मेरी, तो यहाँ पे थोड़ी सी नीचे मेरी ट्रेड लगी थी, लेकिन उसकी एमटीजी देखो कि किस तरीके से जा रही है। आप लोग एमटीजी बहुत लोग का यूज किया होगा कि बैक टू बैक वो लोग आपको लॉस करा देते हैं, बैक टू बैक लॉस करा देते हैं, तो वो चीज़ हम नहीं करते हैं गाइज, ठीक है। हमारी एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट होती है और उसी पे मैं चलता हूँ। देखो ये वाली ट्रेड यहाँ पे लॉस जा रही है, अगर ये वाली अगर कैंडल रेड बन जाएगी तो मेरी लॉस जाएगी, तो यहाँ पे मैं इसके बाद एमटीजी इसमें नहीं जाऊँगा, ठीक है। इसके बाद मैं एमटीजी नहीं जाऊँगा, देखूंगा कि मार्केट का क्लोजिंग क्या दे रहा है, कहाँ पे क्लोजिंग दे रहा है, फिर हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मार्केट का ग्रीन बनने का कोई मतलब रेड बनने का कोई चांस नहीं था, लेकिन यहाँ पे गैप जो फिल किया था ना उसको नहीं फिल किया था, तो उस गैप को फिल करने के लिए आया और यहाँ पे देखो मैंने काफ़ी ज़्यादा ट्रेड मार दिया, देख रहे हो। यहाँ पे मैंने इतना ट्रेड मारने का सिंपल सा रीजन है कि ये वाली कैंडल hundred and ten percent green बनेगी तो बनेगी, देख रहे हो मेरी पावर, ठीक है। आप यहाँ पे कंटिन्यू देखते चलो, और मैं यहाँ पे बैक टू बैक कैंडल को जज करूंगा गाइस, ऐसा नहीं है कि मैं कैंडल पे ट्रेड किया विन हो गया तो मैं मार्केट को चेंज करूँगा, नहीं। अगर रियल नॉलेज है तो आप बैक टू बैक कैंडल को जज करके दिखाओ। देखो मैंने जब यहाँ पे ट्रेड किया था ना, मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पे ये वाली कैंडल पे इस टाइप की जो प्लस टाइप की कैंडल बनी थी, ठीक है, डोजी टाइप की, तो मैंने यहाँ पे बताया था कि यहाँ पे गैप है, तो गैप को फिल करने के लिए आएगा, तो ये वाली कैंडल डोजी बन गई, ठीक है। तो वो वाली कैंडल नहीं फिल कर पाई, तो इसके बाद वाली कैंडल आई और वो फिल कर पाई। लेकिन मैंने यहाँ पे डाउन का ट्रेड क्यों नहीं लिया जानते हुए भी, क्योंकि मुझे पता है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स करेगा, तो हो सकता है कि इस गैप को शेडो बना के फिर यहाँ से निकल जाए ऊपर। इस वजह से मैंने जो पॉसिबिलिटी ज़्यादा बन रही थी ग्रीन कैंडल की, वही मैंने ट्रेड किया। ऐसा नहीं है और यहाँ पे देख रहे हो कि ये वाली कैंडल जस्ट यहाँ से गैप को फिल करके और यहाँ पे ग्रीन के लिए जा रही है, कितने डीप जा रही है देख रहे हो यहाँ पे। एंड इसके बाद की भी कैंडल अप ही जाएगी, एंड इसके बाद की कैंडल अप जाएगी, तो मैं यहाँ पे फिर से एक अप की ट्रेड लगा दिया, ठीक है। मैंने यहाँ पे एक ही ट्रेड लिया है, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट भी कर लिया, तो ज़्यादा लालच भी मुझे नहीं करना है, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मेरी एनालिसिस क्या होती है गाइज। तो अगर आप लॉस करके एकदम परेशान हो चुके हो, बहुत लोग Telegram घूम चुके हो ना, तो एक बार मेरे Telegram को ज्वाइन करो, मेरे लिंक से अकाउंट बनाकर मिनिमम फिफ्टी डॉलर डिपॉजिट करो गाइज, आपकी मतलब एकदम loss hundred and ten percent recover होगी ही होगी अगर मेरे सिग्नल को फॉलो करोगे तो। देखो एक कैंडल को ग्रीन बनना ही बनना पड़ेगा, अगर ये कैंडल रेड बनेगी तो मैं यहाँ पे एम टी यूज करूँगा, क्योंकि मेरी ट्रेड की एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट होती है। अगर एक ट्रेड हमारी लॉस हो जाएंगी ना तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं जिस तरीके से आपको ट्रेड करके बैक टू बैक कैंडल पे दिखा रहा हूँ ना, तो वहाँ पे अगर एक ट्रेड लॉस दे रही है तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे मार्केट को बहुत अच्छे से समझ रहा हूँ, ठीक है। तो गाइस देखो यहाँ पे इसके बाद हम यहाँ पे एम टी जी यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी इस वाली लेवल को मार्केट ने देखो ब्रेक कर रहा है। अगर इसके नीचे यहाँ पे देखो क्लोजिंग दे दिया तो मैं डाउन के लिए डेफिनेटली ट्रेड जाऊँगा। देखो और यहाँ पे मैंने डाउन के लिए ट्रेड इसलिए लिया, देखो यहाँ पे एमटीजी मैंने अपनी सेम डायरेक्शन में इसलिए नहीं लिया क्योंकि मार्केट ने इस वाली लेवल को ब्रेक कर दिया, तो मैं मार्केट को जज करके यहाँ पे ट्रेड लेता हूँ, ठीक है। तो देखो ये वाली कैंडल hundred and ten percent red आएगी और काफ़ी डीप डाउन आकर मेरी ट्रेड विन जाएगी, श्योर शॉट ट्रेड है, ठीक है। तो मैं मार्केट को एनालिसिस करके ट्रेड लेता हूँ गाइज। मैं आपको यहाँ से बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड कर रहा हूँ और मैं आपको समझा रहा हूँ, पिछले भी मैंने जो मार्केट में ट्रेड किया वहाँ भी मैंने बैक टू बैक ट्रेड किया। तो आप देखो कि आप किसके साथ जुड़ रहे हो, किसके सिग्नल को फॉलो कर रहे हो, जिसके पास अगर रियल नॉलेज होगा ना वो आपको बैक टू बैक कैंडल का एनालिसिस करके दिखा देगा गाइस। मैंने बहुत सारी कंपाउंडिंग वीडियो भी बनाई हुई है, तो आप जाकर देखना कि मेरे पास क्या नॉलेज है और मैं किस तरीके से ट्रेड करता हूँ। देख रहे हो कितनी डाउन आएगी, मैंने आपसे पहले कैसे बता दे रहा हूँ गाइस कि दस सेकंड पाँच सेकंड पहले कैसे बता दे रहा हूँ। मुझे पता है कि मार्केट क्या कर रहा है, कैसे काम करता है, ओटीसी मार्केट है, फिर भी यहाँ पे देख रहे हो इसका भी परसेंटेज डाउन हो गया, 93 से डाउन हो गया। एंड इसके बाद की भी कैंडल डाउन आएगी, डेफिनेटली डाउन आएगी, तो मैं यहाँ पे एक और ट्रेड डाउन के लिए लगा दिया, ठीक है। हंड्रेड एंड टेन परसेंट इसके बाद वाली कैंडल भी डाउन आएगी आएगी, क्योंकि ये वाली जो लेवल है ना, ये वाली लेवल को इसने ब्रेक किया है, तो ब्रेक किया तो एक दो तीन कैंडल यहाँ पे डाउन आएगी, then reverse करेगी गाइस, ठीक है। और मार्केट का यहाँ पे ट्रेंड भी देख रहे हो, डाउन ट्रेंड है, तो उस हिसाब से यहाँ पे बहुत अच्छी खासी ट्रेड मिली हुई है। देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। और बिल्कुल भी पेशेंस रखना है गाइस, ट्रेड कर रहे हो तो लॉस हो रहे हैं, प्रॉफिट हो रहे हैं, इसमें आपको बिल्कुल इमोशन नहीं होना है। देखो मैंने आप लोग के सामने यहाँ पे चौदह सौ डॉलर बना लिया है और यहाँ पे मेरा एक ट्रेड अभी चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि मैं थाउजेंड डॉलर से मैंने कितना प्रॉफिट किया, फिफ्टी परसेंट ऑलमोस्ट समझो कि मैंने प्रॉफिट किया। तो कैसे किया, मेरे पास रियल नॉलेज है गाइज, मैं नॉलेज के ऊपर ट्रेड कर रहा हूँ। मैं आप लोग क्या करते हो कि तुक्का मार देते हो, यार इतना डाउन आ गया, इतना डाउन आ गया, अब ऊपर जाएगा, अब ऊपर जाएगा। नहीं, ऐसा होता ही नहीं है गाइज, ठीक है।
तो यहाँ पे देख रहे हो मैंने यहाँ पे बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड कर रहा हूँ और ये वाली कैंडल अगर देखो यहाँ पर रेड इसको क्लोजिंग देना चाहिए, अगर नहीं दे रही है तो मैं यहाँ पे डेफिनेटली जाऊंगा अपने एमटीजी पे। देखो चलो अब यहाँ पे ग्रीन के लिए हम ट्रेड करेंगे क्योंकि ये कैंडल अपनी काम पूरा कर लिया। अब हमने यहाँ पे ग्रीन क्लिक कर लिया, देखो बैक टू बैक कैंडल पे ट्रेड कर रहा हूँ ना, यहाँ से मैं एक दो तीन चार पाँच छः सातवां ट्रेड चल रहा है। ये चीज़ आपको कोई दिखाएगा नहीं दिखाएगा, क्योंकि जिसके पास नॉलेज होगा ना वही ट्रेड कर पाएगा। गाइज प्राइस एक्शन पे ही मार्केट पूरा चलता है, कोई भी इंडिकेटर यूज नहीं कर सकते, किसी इंडिकेटर पे आपको सिर्फ प्रॉफिट नहीं होगा, ठीक है। तो हमने ये वाली जो झिकझैग लगाया है ना, जस्ट मार्केट का ट्रेंड पता करने के लिए कि मार्केट ओवरऑल क्या कर रहा है, वो चीज़ को देखने के लिए। और देखो बैक टू बैक मैं यहाँ पे ट्रेड कर रहा हूँ और किस तरीके से मार्केट चल रही है। तो ये चीज़ आप सीखो गाइस, ठीक है। और देखो इसी के साथ अगर ये वाली प्रॉफिट मेरी हो जाएंगी तो मेरी पंद्रह सौ डॉलर हो जाएंगी, पंद्रह सौ डॉलर से ज़्यादा ही हो जाएंगी, ठीक है। तो मैं बिल्कुल अपनी नॉलेज के ऊपर ट्रेड कर रहा हूँ और बैक टू बैक मैं आपको कैंडल को एनालिसिस करके दिखा रहा हूँ। तो ये चीज़ आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे Telegram को ज्वाइन करने पे आपको पता चलेगा। तो आप मेरे Telegram को ज्वाइन करो, मेरा फ्री Telegram चैनल है उसको ज्वाइन करो, वहाँ पे मेरे ट्रेड करने का प्रोसेस देखो कि मैं किस तरीके से करता हूँ। Then आप मेरे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पे श्योर शॉट लेकर अच्छी खासी प्रॉफिट कर सकते हो। कोई भी आपको इस तरीके से बैक टू बैक एक ही मार्केट में कैंडल को जज नहीं कर सकता, ठीक है। एंड इसके बाद की भी कैंडल अप जाएंगी। मैंने यहाँ पे फिर से एक ट्रेड लगा दिया। तो मेरे पास नॉलेज है गाइज, मैं ऐसा ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। देखो ये वाली मार्केट यहाँ पे देखो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस हो गया, क्योंकि ये वाली जो लेवल है ना, इस वाली लेवल को ब्रेक नहीं की हुई है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया, मिस्टेक किया हुआ है इस ट्रेड में, क्योंकि देखो ये वाली जो लेवल है ना, इसी पे मार्केट जाकर क्लोज किया है, तो यहाँ पे डेफिनेटली डाउन की ट्रेड बन रही है, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी चांस हुआ है, ठीक है। एक कैंडल ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी जा, जा सकती है, तो यहाँ पे ये वाली ट्रेड हो सके कि लॉस हो जाए, ठीक है। यहाँ पे मैंने जस्ट एक कैंडल की वॉल्यूम देखा ट्रेड कर लिया, लेकिन मुझे यहाँ पे ये चीज़ देखना चाहिए था कि यहाँ पे एक जो मार्केट का रेजिस्टेंस बन रहा है उसी पे क्लोजिंग दिया, ये भी कैंडल वहीं पे क्लोजिंग दिया है, ये भी कैंडल वहीं पे क्लोजिंग दिया है, तो ये वाली कैंडल भी डाउन आ सकती है, लेकिन यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है। और यहाँ पे देखते हैं कि वाली कैंडल क्या करती है, ठीक है। तो बिल्कुल मेरे एनालिसिस परफेक्ट होती है, लेकिन कभी-कभी एनालिसिस भी गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि अच्छे से जब मार्केट को नहीं देखा जाता है ना तो वहाँ पे मिस्टेक हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे मिस्टेक हो गई है, अगर ट्रेड विन हो रही है ठीक है, विन होने की भी पॉसिबिलिटी है और लॉस होने की भी पॉसिबिलिटी है। देखो क्या हुआ, डोजी टाइप बना देना कैंडल, लेकिन मेरी विन हो गई क्योंकि थोड़ा सा नीचे बना था। तो मैं आपसे क्या बोला था, यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है, तो यहाँ पे डोजी बना दिया, मतलब दोनों तरफ से मतलब यहाँ पे प्रेशर था, ठीक है। तो वो चीज़ आप देखो कि मैंने यहाँ पे ट्रेड किस तरीके से किया और यहाँ पे देखो मैंने कितना अमाउंट कर लिया गाइस, पंद्रह सौ अट्ठासी डॉलर, थाउजेंड डॉलर से मैंने स्टार्ट किया और पंद्रह सौ अट्ठासी डॉलर कर लिया, पाँच सौ अट्ठासी डॉलर। मतलब आप खुद समझो गाइज कि इसका मतलब चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार रुपया हुआ। इतना आपने यहाँ पे सिर्फ दस मिनट पंद्रह मिनट के अंदर अर्निंग किया, विदाउट मैंने स्किप किया, वीडियो में कोई भी कट नहीं किया, फिर आपको बैक टू बैक मैंने ट्रेड करके दिखाया। तो रियल नॉलेज से ही होता है गाइज, ठीक है। तुक्का मारने से और गैम्बलिंग करने से नहीं होता। मैंने यहाँ से लेकर इतना कैंडल का मैंने आपको direct back to back predict करके बताया और हर कैंडल पर मैंने ट्रेड किया और हर तरह से मैंने यहाँ पे विन करके दिखाया कि मैं ट्रेड कैसे करता हूँ। तो अगर आपको मेरे ट्रेड करने का प्रोसेस, अगर आपको तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे कि आप हर वीडियो को मेरा देख सकें। एंड वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड कमेंट जरूर करना और Telegram को जरूर ज्वाइन करना और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करना चाहते हो तो मेरे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Thank you so much.